नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल। मेरा नाम है लोकेश सिंह और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो है बहुत इंपॉर्टेंट, हाल ही में अनाउंस किए गए Sahitya Akademi Award. जी हाँ, Sahitya Akademi Award उन राइटर्स को, उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने साहित्य के क्षेत्र में कुछ ऐसा अचीव किया हो, कुछ ऐसा लिखा हो जो लोगों की आत्मा को झकझोर दे। आज हम लोग ऐसे ही कुछ लोगों के बारे में जानेंगे और जानेंगे इस अवार्ड के महत्व के लिए कि क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, किन लोगों को ये अवार्ड दिया जा रहा है। यह अवार्ड वितरित किया जाएगा मार्च 2023 में, परंतु इनका अनाउंसमेंट किन लोगों को अवार्ड दिया जाएगा इन सब की इंफॉर्मेशन हाल ही में सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा यहाँ पे रिलीज़ की गई। और Sahitya Akademi Award की जो संस्था है साहित्य अकेडमी, उसके द्वारा भी यहाँ पर इनके नाम का घोषणा की गई। तो फाइनली जानते हैं अपने आज के इस टॉपिक के बारे में। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है हमारे लिए। सबसे पहले तो ये अवार्ड हाल ही में रिलीज़ किए गए हैं, परंतु दिए कब जाएंगे तो मार्च में ये अवार्ड दिए जाएंगे। इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कहाँ कहाँ कौन कौन से क्षेत्रों में दिए जाते हैं तो poetry, story writing, short stories, drama, literature, criticism के लिए को लेकर जो लिखा जाता है। इसके अलावा bio, autobiography and literacy past, जो पास्ट कहानियाँ या पुरानी कहानियों के ऊपर जो लेख लिखे जाते हैं उनके ऊपर ये कहानियाँ हैं, तो उनको दिया जाएगा। फाइनली इनको दिया डिस्ट्रीब्यूट कब किए जाएंगे तो 11 मार्च 2023 में डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे न्यू दिल्ली में। फेमस जो पोइट है जिनको ये अवार्ड दिया जा रहा है ये कौन है? बद्री नारायण जी हैं, जिनको Sahitya Akademi Award इस बार दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे अनुराधा रॉय जिनके द्वारा इंग्लिश भाषा में लिखा जाता है, और अनीश अशराफ जो उर्दू भाषा के लेखक हैं, उनको भी ये अवार्ड इस बार दिया जा रहा है। तो ये वो इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण लोग थे जिनके बारे में आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अगर हम लोग आगे बात करें तो यहाँ पे आती है जानकारी अन्य चीज़ों के बारे में, जैसे कि भारत सरकार के द्वारा इसको यहाँ पर अनाउंस किया जाता है। इसके अलावा जो साहित्य अकादमी है उसके द्वारा भी इसको क्या किया जाता है, यहाँ पर डिक्लेयर किया जाता है। एक प्रॉपर ज्वेलरी बैठा है, ज्वेल जूरी होती है जो कि यहाँ पर बैठकर डिसीजन लेती है और बताती है कि आखिर किस व्यक्ति को किस वजह से यह अवार्ड दिया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण जो पुस्तक आती है वो हमें मिलती है काला पानी, जिसे लिखा गया था एम राजेंद्रना ने, ठीक है, जो कि तमिलनाडु से है। और इस पुस्तक की खास बात क्या थी, ये पुस्तक हिंदी भाषा में भी रिलीज़ की गई है। और इस पुस्तक की सबसे ज़्यादा खास बात यह है कि ये एक हिस्टोरिकल इवेंट के ऊपर लिखी गई पुस्तक थी। एक हिस्टोरिकल लड़ाई हुई थी जिसका नाम क्या था, कल्यार कोविल, ठीक है। कल्यार कोविल एक लड़ाई हुई थी। ये लड़ाई अराउंड 1772 के आसपास की ये लड़ाई थी। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। ये जो युद्ध हुआ था ये 1772 के आसपास का युद्ध था, जिस युद्ध में अंग्रेजों के विरुद्ध वहाँ के शासक ने क्या किया था, फाइट किया था, ठीक है। राजगोपुरम नामक एक मंदिर है जो यहाँ पर आपको देखने को इस वक्त मिल जाएगा, ठीक है। तो शिवगंगम टेम्पल राजगोपुरम जो है वो वहाँ पर आज के टाइम पर इस्टेब्लिश है। इस मंदिर को उस समय पर अंग्रेजों के द्वारा लूटा गया था, ऐसा बताया जाता है। वहाँ के ज्वेलरीज और करीबन पचास हज़ार पैगोडास जो उस समय की वहाँ की तमिलनाडु की जो मुद्रा थी।
उसके यहाँ पर लूटा जाता है एंड वहाँ के जो राजा होते हैं उनको डिफीट किया जाता है, उनके सेनापति जो थे उनको यहाँ पर हराया जाता है। एंड उसी पूरी के पूरे इंसिडेंट को ये कहानी कवर करती है, ये बुक कवर करती है, जिसमें इस पूरी घटना को क्रमबद्ध बताया गया है। तो हमारे इतिहास से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण अध्याय इस पुस्तक के द्वारा लोगों के सामने लाने की कोशिश की गई है। फाइनली अगर बात करें तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि हर साल दिया जाने वाला अवार्ड है जो कि तेईस भाषाओं में दिया जाता है। ध्यान रखिएगा, तेईस भाषाओं में दिया जाता है, जिसमें इस बार जो पुरस्कार दिया जा रहा है उसमें सात पुस्तकें कविताओं से हैं, छः पुस्तकें नॉवल हैं, दो शॉर्ट स्टोरीज़ हैं, तीन प्ले एंड ड्रामाज हैं मतलब कि आपके नाट्य हैं, दो आपके लिटरेरी क्रिटिसिज्म्स हैं, ठीक है, one each from autobiographic essays को दिया गया है, and collection of articles and literacy of the literature of the historical events उनको यहाँ पर दिया गया है, and award in a Bengali language will be announce later. अभी बंगाली भाषा में इसका अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, जल्द ही बंगाली भाषा में किसको ये अवार्ड दिया जा रहा है उसके बारे में भी यहाँ पर सुनने को हमको मिल जाएगा। फिलहाल बंगाली भाषा के राइटर्स को यहाँ पर अभी कंफर्म नहीं किया गया है। फाइनली आगे अगर बात करें तो ये अवार्ड किसकी चेयरमैनशिप में हो रहा था, तो आपको पता होना चाहिए साहित्य अकेडमी की जो चेयरमैनशिप थी वो इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर चंद्रशेखर जी के हाथ में थी और उन्हीं के निरीक्षण में ज्वेरी के द्वारा यहाँ पर ये अवार्ड यहाँ पर अनाउंस किए गए हैं। तो आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। आगे अगर बात करें तो आपको ये पता होना चाहिए कि इन अवार्ड्स की और क्या क्या महानता है। वैसे तो यहाँ पे चार अलग अलग वर्गों में अवार्ड होते हैं, जैसे कि Sahitya Akademi Award, फिर इसमें बाल युवा आता है, फिर एक साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार आता है। तो इस तरीके से चार पुरस्कार दिए जाते हैं। परंतु हम यहाँ पे भाषा सम्मान के बारे में जान लेते हैं क्योंकि भाषा सम्मान भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जिसका अनाउंसमेंट अभी फिलहाल यहाँ पर कर दिया गया है। जैसे जैसे ये अवार्ड्स के अनाउंसमेंट होंगे वैसे वैसे हम आपको वीडियोज़ के माध्यम से ये जानकारी आप तक पहुँचाते रहेंगे। फिलहाल अभी जो अनाउंस किए गए हैं वो Sahitya Akademi Award और साहित्य अकादमी भाषा सम्मान अनाउंस किए गए हैं। तो डॉक्टर उदयनाथ झा के द्वारा जो प्रोफेसर हैं, इनके द्वारा यहाँ पर क्या सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी पुरी उड़ीसा, इनको यहाँ पर क्या साहित्य भाषा सम्मान दिया जाएगा इस बार, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। साथ साथ यहाँ पर एक लाख रुपए और कॉपर प्लेट जो ताम्रपत्र होता है वो भी यहाँ पर इनको दिया जाएगा। अगर हम लोग उदयनाथ झा के बारे में बात करें तो इनके द्वारा 26 बुकें मैथिली, हिंदी और संस्कृत भाषा में लिखी गई हैं तथा इनका अन्य भाषाओं में ट्रांसलेशन किया गया इनके द्वारा। अराउंड अब तक इनकी 27 पुस्तकें लोगों के सामने आ चुकी हैं और इनके द्वारा अभी तक 471 आर्टिकल्स डिफरेंट डिफरेंट पुस्तकों में, मैगजीन्स में या समाचार पत्रों में अभी तक रिलीज़ किए गए हैं। साथ साथ इन्होंने स्टोरीज एंड रिसर्च पेपर्स के ऊपर भी काम किया है और कई ऐसे या निबंधों को भी यहाँ पर क्या किया अपने डिफरेंट डिफरेंट जर्नल्स में पब्लिश करवाया है। तो उदयनाथ झा एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जिनके द्वारा साहित्य के क्षेत्र में एक बड़ा महन मतलब महत्वपूर्ण अपना योगदान दिया गया है। अगर यहाँ पे हम लोग जान लें कि किस किस व्यक्ति को कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा अवार्ड दिया जा रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पे भाषा, क्या पुस्तक का नाम है, क्या टाइटल है, या फिर साथ साथ इसके क्या होगा उसको लिखने वाले व्यक्ति का नाम। तो सबसे पहले पोइट्री में देख लेते हैं, तो बोडो भाषा, बोडो असम से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो इसका जो नाम है वो क्या है, संसरी मोत्री, ठीक है, जो टाइटल है पोइट्री का, और रश्मि चौधरी को दिया जा रहा है। फिर यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे आता है हिंदी, कौमुदी के शब्द बद्रीनारायण जी को, अभी हम लोगों ने शुरू में पढ़ा ही था बद्रीनारायण जी का नाम। मिथिला, इसमें पेन ड्राइव में पृथ्वी, ठीक है, अजीत आज़ाद। मणिपुरी में लिरोंगो, ठीक है, किमजाम शांतिबाला, ठीक है। उड़िया में दयानधि, ठीक है, गायत्री बाला पांडा। संस्कृत की बात करें तो यहाँ पे आता है क्या, दीपमणि कम, ठीक है, चंद्र प्रसाद पांडे मानी जिनको कहा जाता है, इनका निक नेम इनको दिया गया है, ठीक है। संथाली में अगर बोला जाए तो यहाँ पे कौन सा, सबद्रा बलीरा सनम, ठीक है, सनान कजली शिरोन, ठीक है, जिनको जगन्नाथ शिरोन भी कहा जाता है। हो सकता है शायद मैं किसी के प्रोनाउंसिएशन में अगर गलती कर रहा हूँ तो please I am really sorry for this. अगर किसी नाम में या किसी अन्य भाषा में लिखी गई किसी चीज़ को अगर पढ़ने में मैं गलती कर रहा हूँ तो उसके लिए I am really sorry for this. Finally novels की बात करें तो इंग्लिश में all the lives we never lived Anuradha Roy को दिया जा रहा है। शुरुआत में ही मैंने इनका नाम आपको बताया था। कोंकणी भाषा की अगर बात करें तो यहाँ पे किसको मिल रहा है, अमृतवल जो पुस्तक है, नॉवल है, उसको मिल रहा है, ठीक है। माया अनिल यहाँ पर इसके राइटर्स हैं। मराठी भाषा की बात करें तो यहाँ पे क्या, उज्जवता सुंदिचा भुलिया, ठीक है, तो प्रवीण दशरथ को ये अवार्ड दिया जा रहा है यहाँ पर। तमिल में अगर बोला जाए तो काला पानी, इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ध्यान रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट है। एम राजेंद्रन, ठीक है। तेलुगु भाषा में मनोद्रामा, ठीक है, ये मधुत कामत नरेंद्र के द्वारा लिखी गई है। उर्दू में अगर बात की जाए तो यहाँ पे क्या, ख्वाब शरब, तो ये अनीश अशराफ के दो के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। शॉर्ट स्टोरी में बात करें तो असमीज़ में भूल सत्या, ठीक है, मनोज कुमार गोस्वामी। पंजाबी में मैं आयुंघोष नई, ठीक है, ये सुखजीत के द्वारा लिखी गई है। ड्रामा की अगर बात करें तो डोगरी भाषा में की रूपक, ठीक है, वीणा गुप्ता के द्वारा। नेपाली भाषा में अगर बात करें तो सयोन, ठीक है, के बी नेपाली। राजस्थानी में अगर बात करें तो यहाँ पे नाम आता है क्या, हल्केहू आबा, इसके द्वारा कमल रंगा के द्वारा यहाँ पे लिखी गई है। देन अगर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर लिटरेरी क्रिटिसिज्म को लेकर अगर बात करें तो कश्मीरी भाषा में सील दब, ठीक है, फारूक फयाज, ठीक है। मलयालम में अगर बात करें तो यहाँ पे क्या आता है, अशांते सत्यनामा, ठीक है, एम थॉमस मैथ्यू, ठीक है। ऑटोबायोग्राफी और एसे को अगर लेकर बात करें तो यहाँ पे गुजराती भाषा में घेर जता, ठीक है, गुलाम मोहम्मद शेख। और कलेक्शन ऑफ आर्टिकल्स को लेकर अगर बात करें तो यहाँ पे कन्नड़ भाषा में आता है क्या, बहुत वेद मारता मट्टू, ठीक है, ये मंडुका चिन्ना स्वामी के द्वारा लिखी गई है। और लिटरेचर जो हिस्ट्री और हिस्टोरिकल उस पर लिखा गया तो सिंधी भाषा में लिखा गया है, जैसे सिंधी शाही जो मुख्तसार इतिहास, ये कन्हैया लाल लेखवानी के द्वारा लिखा गया। तो देखो भाई, मैं प्रोनाउंसिएशन में अगर मैं किसी बुक का प्रोनाउंसिएशन अगर गलत कर रहा हूँ तो उसके लिए I am really sorry. उनकी मातृभाषा जो उनकी मदर टंग है उसमें उसको किस तरीके से प्रोनाउंस किया जा रहा है आ, मुझे शायद इसका नहीं पता या सही से जानकारी नहीं है, परंतु जो पुस्तकें थी, जो राइटर्स थे, वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। भविष्य में आने वाले किसी एग्जाम में अगर इसके बारे में पूछा जाता है आपसे तो एटलीस्ट आपको इनके आंसर पता हो, आप आसानी से यहाँ पे क्या कर सकें, आंसर अपने लगा सकें। तो यही विचार के साथ मैंने यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें बताई हैं। I hope आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी, कोई डाउट यहाँ पे आपका नहीं रहा होगा। अगर हम लोग आगे बात करें तो इस वीडियो में फ़िलहाल अभी इतनी ही जानकारी थी। जैसे जैसे अन्य अवार्ड्स और इस तरह की जानकारियाँ साहित्य अकेडमी में मिलती रहेंगी, युवा पुरस्कार की जानकारी मिलेगी, हम इनके ऊपर भी वीडियोस बनाते रहेंगे और आप तक पहुंचाते रहेंगे। परंतु आपका एक काम है अच्छे से पढ़ना और अच्छे से चीज़ों को कंठस्थ करना। साथ साथ मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा, एसएससी सीएचएसएल का एग्ज़ाम आ चुका है, ठीक है, फॉर्म आप फिल कर रहे होंगे, चार जनवरी लास्ट डेट है आपको, जैसा कि मैंने कई बार बता चुका हूँ, तो प्लीज़ चार जनवरी का वेट मत कीजिए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फॉर्म फिल कर दीजिए। इसके अलावा एनडीए और आपका सीडीएस, इनके भी फॉर्म आ चुके हैं, इनकी जो लास्ट डेट है वो इक्कीस दिसंबर जनवरी है, सॉरी इसकी जो लास्ट डेट है वो है इक्कीस जनवरी। और आप प्लीज़ इनके फॉर्म फिल कर सक करके एग्ज़ाम अच्छे से देकर अपने भविष्य को सुरक्षित कर सकते हैं। और मैं चाहूँगा हर बच्चा ये फॉर्म फिल करे और पूरी शिद्दत के साथ तैयारी में लग जाए, ताकि वो अपने भविष्य को सुनहरा बना सके, अपने माता पिता के सपनों को पूरा कर सके। तो प्लीज़ अगर आप तक हमारी बातें, हमारा करंट अफेयर का ये वीडियो पहुंचा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर आपको हमारा दिया गया कंटेंट पसंद आया है। साथ साथ आप कमेंट करके ये भी बता सकते हैं आप कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं, या फिर अगर आपको कोई सुझाव या कोई कंप्लेंट है तो प्लीज़ आप वो भी कर सकते हैं। साथ साथ आप प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों भाई बहनों को शेयर कीजिए ताकि वो भी हम लोगों से जुड़ सकें, और आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप तक हमें पहुंचने में दिक्कत ना हो। जैसे ही हमारा कोई वीडियो आए समय पर आपको मिल सके और समय पर आप उन वीडियोज़ का लाभ भी उठा सकें। तो फिलहाल मैं इस वीडियो को यहीं पर करता हूँ अंत। Thank you so much. जय हिंद।